नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल पे। दोस्तों, बहुत ही बड़ी खबर आ रही है और वो ये है कि इंडियन एयरफोर्स अपने fifth generation fighter jet AMCA के लिए लोकली बना इंजन हासिल कर सकते हैं और ये संभव हो सकता है कि France की कंपनी Safran इंडिया के साथ मिलकर जॉइंटली एक Fighter Jet इंजन का निर्माण करे। आज हम इसी के ऊपर बात करेंगे। चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं। तो दोस्तों, अभी जैसी रिपोर्ट्स आ रही हैं उसके हिसाब से लग रहा है कि DRDO प्लान कर रहा है एक नया Fighter Jet इंजन कॉम्प्लेक्स बनाने को लेकर। ये राफेल Fighter Jet की ऑफसेट डील के अंडर में France के साथ मिलकर बनाया जाएगा। और दोस्तों, DRDO का कहना है कि वह एडवांस लेवल की डिस्कशन के अंदर है, जिसके तहत वह 110 किलो न्यूटन का इंजन बनाना चाहती है जो इंडिया के फ्यूचर Fighter Jet को पावर देगा, जिसके अंदर इंडिया का एडवांस मीडियम कॉम्बैट एयरक्राफ्ट भी शामिल होगा और इसी से पावर लेगा। और दोस्तों, ये प्लान उसी के तहत है जिसके तहत इंडियन एयरफोर्स ने डिमांड की थी कि वे सेल्फ रिलायंस चाहते हैं और फिफ्थ जनरेशन Fighter Jet उनके लोकली बने इंजन के साथ में आना चाहिए। और दोस्तों, अगर समय सीमा की बात करें तो इस प्रोग्राम के हिसाब से इस नए इंजन कॉम्प्लेक्स को बनने में और उसके बाद में नया टर्बोफैन इंजन डेवलप होने में कम से कम सात साल लग जाएंगे। और सबसे बड़ी बात है कि France की इंजन बनाने वाली कंपनी Safran हमें कंप्लीट टेक्नोलॉजी ट्रांसफर का ऑफर कर रही है ताकि हम अपना इंजन डेवलप कर सकें और इसके लिए हमें डायरेक्टली कोई पैसा भी नहीं देना पड़ेगा, क्योंकि हम ऑलरेडी राफेल Fighter Jet जो खरीद चुके हैं उसकी ऑफसेट डील के हिसाब से जो पैसा बनता है वही इसके अंदर इन्वेस्ट किया जाएगा। और दोस्तों, अगर Safran की बात करें तो ये France की एक मल्टीनेशनल एयरक्राफ्ट इंजन बनाने वाली कंपनी है। इसके अलावा ये रॉकेट इंजन, एरोस्पेस कंपोनेंट और डिफेंस के भी कई कंपोनेंट बनाती है और इसका लंबा एसोसिएशन रहा है इंडियन डिफेंस मैन्युफैक्चरर के साथ में और हमारी मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के साथ में भी। और Safran ये भी कोशिश कर रही है कि वह HAL को भी टेक्नोलॉजी प्रोवाइड करे एक हाई थ्रस्ट इंजन मैन्युफैक्चरिंग के लिए। तो इस हिसाब से HAL भी 110 किलो न्यूटन इंजन के अंदर एक पार्टनर हो सकता है मैन्युफैक्चरिंग के लिए। लेकिन चूंकि दोस्तों इसको बनने में समय लगेगा तो ये संभव है कि पहली AMCA की squadron foreign Fighter Jet engine के साथ में आए। जैसा कि हम जानते हैं कि हमने जनरल इलेक्ट्रिक का इंजन सिलेक्ट ऑलरेडी कर रखा है, लेकिन दोस्तों जो दूसरी स्क्वाड्रन आएगी वो हमारे खुद के बनाए इंजन के साथ में आ सकती है और इसका नाम भी कावेरी ही रखा जा सकता है। और HAL के चेयरमैन आर माधवन ने कहा है कि हम अभी एग्रीमेंट पे साइन कर रहे हैं जो इसकी टेक्नोलॉजी से रिलेटेड है, ताकि हमें हाई थ्रस्ट इंजन मैन्युफैक्चरिंग की टेक्नोलॉजी मिल सके और साथ ही ये टेक्नोलॉजी जो होगी वो राफेल इंजन के जैसी ही होगी, क्योंकि हमने इसे काफ़ी सपोर्ट किया है, देखा है और ये इंजन काफ़ी पावरफुल है और अब इस टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल हम 110 किलो न्यूटन का इंजन विकसित करने के अंदर करेंगे। और दोस्तों, नया इंजन कॉम्प्लेक्स इंडिया के लिए एक अगला स्टेप होगा कि अब उसकी डिपेंडेंस रशिया और वेस्टर्न नेशन के ऊपर खत्म हो जाती है Fighter Jet इंजन के लिए। और साथ ही दोस्तों, इससे हमारे कॉस्ट के अंदर बहुत ज़्यादा कमी आएगी, स्पेशली हमारा जब घर पे बना इंजन होगा, क्योंकि Fighter Jet के अंदर उसके लाइफ साइकिल के अंदर दो से तीन इंजन लगाए जाते हैं और ऐसे में दोस्तों इस इंजन का ही सबसे ज़्यादा कॉस्ट होता है अगर किसी भी Fighter Jet के अंदर देखा जाए। और दोस्तों सबसे बड़ी बात जो इसके अंदर निकल के आएगी, हमें सीखने को बहुत मिलेगा, क्योंकि दोस्तों हम ऑलरेडी कावेरी इंजन विकसित कर चुके हैं, उसके अंदर कुछ एक कमियां हैं जो हमें नहीं पता। जैसे ही हमें टेक्नोलॉजी मिलती है, हमें उसके नो how पता चलते हैं, तो दोस्तों हमारा कावेरी इंजन हाथों हाथ हम डेवलप कर सकेंगे, क्योंकि उसके अंदर थोड़ी बहुत ही कमी बची है। और इसके अलावा दोस्तों हम अपनी समझ को आगे बढ़ाते हुए 110 किलो न्यूटन का इंजन भी विकसित कर सकते हैं और इसके अलावा इसके अंदर और भी हम बहुत सी एडवांसमेंट ला सकते हैं, क्योंकि दोस्तों हमने काफी समय तक इसके ऊपर काम किया है और अब हमें एक्चुअल टेक्नोलॉजी मिलने जा रही है। तो कुछ हमने सीखा है और कुछ हम दूसरे से टेक्नोलॉजी लेंगे तो कोई नई चीज जरूर डेवलप होगी। धन्यवाद, जय हिंद।